नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube के विश्वसनीय चैनल KRITI VIDYA TUTORIALS में। आज हम लोग FRACTION को कंटिन्यूड करेंगे। पिछले कक्षाओं में हम लोग भिन्न, भिन्नों के प्रकार, भिन्न और परिमेय संख्या में अंतर पढ़े थे। ये तीनों टॉपिक्स हम लोग पिछले क्लास में देख लिए थे। आज हम लोग भिन्न का जोड़, घटाव, गुना, भाग एट ए ग्लांस देखेंगे चलते चलते। और आज मेन टॉपिक्स है हम लोग का भिन्नों की तुलना। भिन्नों की तुलना बड़ी संख्या, भिन्नों में बड़ी संख्या, बड़ी भिन्न, छोटी भिन्न को छांटने के लिए सीखेंगे जादुई ट्रिक से। तो यह वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है उन लोगों के लिए जो JTET, CTET और किसी भी प्रकार का कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं। तो भिन्न एक महत्वपूर्ण चैप्टर है हर प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से। तो आइए देखते हैं हम लोग आगे। चलिए हम लोग आज भिन्न का जोड़ देखते हैं। मैं ये मान के चलता हूँ कि जितने भी लोग इस चैनल को देख रहे हैं वो सभी भिन्न का जोड़ जानते हैं और ये मुझे पूर्ण विश्वास है। लेकिन फिर भी हम लोग थोड़ा सा एट ए ग्लांस देखते हुए चले जाते हैं, क्योंकि टॉपिक्स बढ़िया से शुरू से अंत तक हो, जीरो से पूरा शून्य से शिखर तक हो, इस तरह से हम लोग पढ़ेंगे ताकि टॉपिक्स कुछ छूट ना जाए। इसीलिए इसको हम लोग देख लेते हैं। पाँच और पाँच यदि हर समान हो ना, यदि हर समान हो तो बस एक लंबा लाइन लिखते हैं और ये लिख देते हैं पाँच। यदि हर समान हो तो कुछ नहीं करना होता, सीधा ऊपर में लिख दीजिए। ये हो गया छः बटे पाँच। आप ये भी लिख सकते हैं आंसर, या तो आप इसको पूर्ण मिश्र संग मिश्र भिन्न में लिख सकते हैं। आप इसको देखिए, आप दोनों का हर समान है तो यहाँ सात लिख देंगे और यहाँ पर हो जाएगा तीन प्लस पाँच, ये हो जाएगा आठ बटे सात। आप आठ बटे सात को ऐसे भी लिख सकते हैं, सात एक के सात, तो एक पूर्णांक एक बटे सात भी आप लिख सकते हैं। तो ये यदि हर समान हो तब। अब हर यदि भिन्न हो, जरूरी नहीं कि हर जगह हर जगह हर समान हो, तो भिन्न यदि ऐसा हो तीन बटे चार प्लस चार बटे पाँच, यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि भिन्न जो है ऐसा दो भिन्न है जिसका हर असमान है, मतलब चार हर पाँच है, उन दोनों से अंतर है। तो इस केस में हम लोग सबसे पहले लसा निकालते हैं हर का। हर का लसा चार और पाँच का जो लसा है नहीं निकलेगा तो ये हम लोग इसको लिख देते हैं बीस। अब ये बीस लिख देने के बाद हम लोग इसे एक लंबी लाइन लिख देंगे, ये बीस लिख दिए और इसको जैसे का तैसे लिख देते हैं थ्री प्लस फोर। अब यहाँ पर ये दो, दो बॉक्स बना लेते हैं हम लोग, ये दो बॉक्स बना लेते हैं। ये उन लोगों के लिए है जिनको मैथ ये एडिशन थोड़ा सा टफ लगता हो, उसके लिए। वैसे आप जो विधि जानते हैं वो सबसे अच्छा है, लेकिन ये विधि उन लोग के लिए है जिनको थोड़ा सा कठिनाई होता है भिन्न का जोड़ करने में। तो आप बीस लिख लिए। अब ये दो घर भरना है, यही दो घर भरेंगे कि हम सीख जाएंगे। तो ये घर भरने के लिए आपको क्या करना होगा, पहला भिन्न के हर से लस को भाग देना है। तो पहला भिन्न का हर है चार और लस हमारा है बीस, चार पच्चे बीस, तो ये पाँच आप यहाँ भर देंगे। फिर आप अब की बार क्या करेंगे, बीस को ही डिवाइड करना है, लेकिन इसके हर से, दूसरे भिन्न के हर से, मतलब पाँच से, तो पाँच चौके बीस, तो आप यहाँ चार भर देंगे। तो बस हो गया, पाँच तिया पंद्रह और चार चक सोलह बटे कितना बीस, और ये हो गया इकतीस बटे बीस। आप यहीं पे आंसर छोड़ सकते हैं। तो ये थोड़ा सा ये भरने के लिए थोड़ा यहाँ दिक्कत होता है लोगों को, हम जहाँ तक समझ पाते हैं कुछ लोगों को दिक्कत है, इसीलिए हम इसको बना दिए। एक और हम लोग सवाल लेते हैं, दो बटे पाँच प्लस तीन बटे आठ। तो कोई बात नहीं, आप सबसे पहले क्या करेंगे, पाँच और आठ का लस, पाँच और आठ का लस शायद नहीं निकलेगा, नहीं निकलेगा तो सीधा मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मल्टीप्लाई हम लोग कर दिए, मल्टीप्लाई करने के बाद एक लंबी लाइन के नीचे इसको लिख देंगे। अब लिख देने के बाद क्या करेंगे, ये दो है जोड़ तीन है, आप यहाँ बॉक्स, दो ठो बॉक्स बना लेंगे और दोनों बॉक्स में आपको भरना है। तो पाँच से अब यहाँ इस बॉक्स में क्या भराएगा, तो इसका हर से इसको भागा दीजिए, पाँच से चालीस को भागा देंगे तो कितना आएगा, आठ। अब की बार यहाँ भरा गया, अब यहाँ यदि भरना है आपको तो आठ से आप चालीस को भागा दीजिए, आठ से आप चालीस को भाग देंगे तो कितने बार में आएगा, पाँच बार अब में। तो बस हो गया आठ दूनी सोलह और पाँच तिया पंद्रह बटे चालीस, ये भी हो गया इकतीस बटे चालीस आंसर, इकतीस बटे चालीस हो गया। तो बस ये भरने के लिए यही थोड़ा सा दिक्कत होता है, हालांकि आप लोग टीचर हैं तो आप लोग जानते ही होंगे, लेकिन बच्चे को यदि सिखाना हो और वो बच्चे जो नहीं सीख पा रहे हो तो इस टेक्निक से सिखाइए, शायद जल्दी सीख जाएंगे। जस्ट जैसा हम लोग भिन्न का जोड़ किए वैसा ही भिन्न का घटाव भी किया जाता है। बस देखिए, यदि हर समान हो, यदि हर समान हो तो कुछ नहीं करते हैं, यहाँ पाँच लिख देते हैं और ऊपर में सीधा घटा देते हैं, तो ये हो गया तीन बटे पाँच। यदि हर समान हो तो बहुत आसान है। एक और देख लेते हैं, तीन बटे सात माइनस दो बटे सात, तो हर समान है तो सात लिख दिया और ऊपर में तीन माइनस दो मतलब एक बटे सात, बहुत आसान। अब यदि हर, यदि हर असमान हो, जैसे दो बटे तीन माइनस तीन बटे चार, देखिए हर असमान है तो कोई बात नहीं, आप हर असमान है तो आप ल स लीजिएगा, ल स लेना है हर का, हर का ल स हो गया, ल स तीन और चार का, तीन और चार का ल स जो हो गया वो बारह हो गया। आप एक लंबी लाइन के नीचे बारह को लिख देंगे और इसको जैसे है वैसे आप पहले लिख दीजिए। आप यहाँ दो ठो घर बना लीजिए और उस दो घर में आप क्या भरेंगे सो देखिए।
आप क्या करते हैं हम लोग, अब यहाँ पर यहाँ भरना है तो इसके, इसका हर से बारह को भाग देंगे तो तीन से बारह को भाग देंगे तो आएगा कितना, चार। अब चार से यहाँ भरना हो ना तो इससे डिवाइड करेंगे, इसके हर से चार से भागा देंगे, बारह को आएगा तीन, तो क्या हो गया आठ माइनस नौ बटे कितना बारह, आठ में नौ चला जाएगा तो माइनस एक बटे बारह, ये आंसर हो गया। एक और देख लेते हैं, बस चलते चलेंगे हम लोग। चौथा, चार बटे पाँच माइनस तीन बटे दो, ठीक है। अब इसमें देखिए लसा लेंगे तो किसका लसा लेना है, लसा पाँच और दो का, पाँच और दो का लसा हो गया दस, तो दस को हम लोग एक लंबी लाइन के नीचे लिख देंगे। यहाँ चार माइनस तीन, दो घर, यही दो घर बनने के भरने के लिए आपको सीखना है। तो इस घर को भरने के लिए पाँच से दस को डिवाइड करिए, पाँच से दस को डिवाइड करेंगे तो दो आएगा, तो यहाँ पहला घर में भरा गया। यहाँ इस घर को भरना है तो दो से दस को भाग दीजिए, कितना बार में जाएगा, पाँच बार में, तो कितना हो गया ये आठ माइनस पंद्रह बटे दस, आठ में पंद्रह चला जाएगा तो माइनस सात बटे माइनस सात बटे दस, ये हमारा हो गया आंसर। तो उम्मीद है कि आप लोग भिन्न का जोड़ और भिन्न का घटाव सीख गए होंगे। भिन्न का गुना बहुत ही आसान है। तो जैसे दो गुने एक बटे चार, ये देखिए भिन्न है, भिन्न से इसको गुना करेंगे तो ये ऐसे कट जाता है, दो दूनी चार, तो आंसर हो गया एक बटे दो। और कभी कभार आता है दो बटे चार गुने चार बटे आठ, तो देखिए ये कट रहा है, ये चार से चार कट गया, दो से आठ कट गया, तो कितना आ गया एक बटे चार। तो एकदम सिंपल। कभी कभार होता है कि नहीं कटने वाला भी आएगा आपका, तो नहीं कटने वाला आएगा, उस समय आप क्या करेंगे, जैसे देखिए ये यहाँ यहाँ भी नहीं कट रहा है, यहाँ यहाँ भी नहीं कट रहा है, तो कहीं नहीं कट रहा है, उस समय एक ही उपाय है, ऊपर आप गुना कर दीजिए और नीचे भी आप गुना कर दीजिए, बस यही आंसर हो गया। तो ये भिन्न का गुना गुना था। इस तरह का भी कभी कभार आ जाता है चार पूर्णांक एक बटे दो गुने दो पूर्णांक एक बटे चार, तो कुछ नहीं करना है, सिंपली इसको आप क्या कर लेंगे, चार दूनी आठ और एक नौ बटे दो गुने फिर चार दूनी आठ और एक नौ बटे चार, नहीं कटने लायक है तो नौ नौ इक्यासी बटे कितना हो गया आठ, सिंपल। तो ये हुआ भिन्न का गुना। भिन्न का भाग भी बहुत आसान है, चार बटे दो भागा तीन बटे पाँच, तो ये भाग होता नहीं है, इसके लिए हम लोग को क्या करना पड़ता है, चार बटे दो तो लिख दिए, भाग की भाग करने के लिए सबसे पहले भाग को गुना में बदलना पड़ता है, भाग का मल चिन्ह को गुना में बदल दिए तो ये आपस में इंटरचेंज कर जाता है, पलटी मार जाएगा तो पाँच ऊपर चला जाएगा और तीन नीचे आ जाएगा। देखिए कहीं कट नहीं रहा है तो आप सिंपली गुना करके आप लिख दीजिए, ये हो गया।
तो ये बहुत ही आसान है। हम जल्दी इसलिए निकल रहे हैं क्योंकि आप लोग सभी भावी टीचर हैं और ये सब सभी जान रहे होंगे, बस एक फॉर्मेलिटी के तौर पे हम निकलते जा रहे हैं। तो देखिए एक इस तरह से भी आ सकता है। तो चार दूनी आठ और एक नौ बटे दो भागा तीन बटे चार तीन बारह और एक तेरह बटे चार। इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, नौ बटे दो और ये पलटी मार जाएगा, चार ऊपर चल जाएगा और तेरह नीचे आ जाएगा। तो ये कट रहा है तो काट दिए तो हो गया नौ दूनी अठारह बटे तेरह। आप इस तरह के बहुत सारे प्रैक्टिस कर लेंगे और हम आगे बढ़ते हैं। अब बहुत मुख्य बिंदु है उसको हम लोग देखते हैं। ये है कि आरोही क्रम। आरोही क्रम मतलब असेंडिंग ऑर्डर। असेंडिंग ऑर्डर मतलब बढ़ते क्रम में। तो कहता है कि जब दो या दो से अधिक भिन्नों को बढ़ते क्रम में सजाना हो तो सबसे छोटा भिन्न पहले, सबसे छोट सबसे छोटा भिन्न सबसे पहले, सबसे छोटा भिन्न आप सबसे पहले तथा सबसे बड़ा भिन्न सबसे अंत में लिखा जाता है। मतलब ये बढ़ते क्रम में है, मतलब छोटा सबसे छोटा यहाँ लिखेंगे और सबसे बड़ा लास्ट में लिखेंगे, मतलब धीरे धीरे बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा। तो यही है कि आरोही क्रम में लिखना हो तो सबसे छोटा भिन्न को आपको सबसे पहले लिखना है तथा सबसे बड़ा भिन्न को सबसे अंत में लिखना है। सबसे छोटा है तो सबसे छोटा को हम लोग सबसे पहले लिखेंगे और सबसे बड़ा को सबसे लास्ट में लिखेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल देखिए, दो बटे पाँच, सात बटे दस, तीन बटे चार। तो दो बटे पाँच मतलब आप डिवाइड करके देखेंगे जीरो पॉइंट चार आया, जीरो पॉइंट सात आया, जीरो पॉइंट सात पाँच आया। तो आप देखेंगे कि हम लोग सबसे छोटा भिन्न को पहले लिखे, उससे बड़ा को यहाँ लिखे और सबसे बड़ा को लास्ट में लिखे। तो इस तरह से आरोही क्रम कहते हैं, इसको बढ़ते क्रम में कहते हैं या तो असेंडिंग ऑर्डर में कहते हैं। ये हुआ असेंडिंग ऑर्डर। जस्ट इसी का उल्टा अवरोही क्रम या तो डिसेंडिंग ऑर्डर। तो इसमें क्या करते हैं ना कि उसी का उल्टा है, जब दो या दो से अधिक भिन्नों को घटते क्रम में सजाना हो तो सबसे बड़ा भिन्न को आप सबसे पहले लिखेंगे और सबसे छोटा भिन्न को सबसे अंत में लिखेंगे। मतलब सबसे बड़ा पहले हो जाएगा, यहाँ सबसे बड़ा हो जाएगा, उससे छोटा, उससे छोटा और सबसे छोटा लास्ट में होगा। इसका यही है कंसेप्ट। तो जैसे कि देख रहे हैं कि सात बटे दस, छः बटे पंद्रह, चार बटे पंद्रह और दो बटे पच्चीस, इसमें सबसे बड़ा यही है। हम डिवाइड करके देख लिए कैलकुलेटर से। ये देखिए आप सबसे बड़ा जो है जीरो पॉइंट सेवन जीरो, उससे छोटा तो ये, उससे छोटा ये, उससे छोटा ये। तो घटते क्रम में, जैसे घटते क्रम में सबसे बड़ा पहले लिखना है, उससे छोटा, उससे छोटा, सबसे छोटा लास्ट में लिखना है। तो उम्मीद है कि आरोही और अवरोही, असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर समझ में आया होगा।
इस चैप्टर का सबसे इम्पोर्टेंट सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो है भिन्नों की तुलना। इसी से प्रश्न आता है। वो सब चीज़ जो हम लोग पीछे पढ़े वो बेसिक था, वो जानना भी ज़रूरी था, लेकिन प्रश्न आपका यहीं से आता है कि दो से आपको भिन्नों की तुलना करना है। तो दो या दो से अधिक भिन्नों की तुलना निम्न चार तरीकों से की जाती है। कितने तरीके हैं? तो चार तरीके हैं। पहला है तिरछा गुणन नियम, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन रूल। दूसरा है लघुत्तम समापवर्तज, एलसीएम लेकर के। तीसरा है अंश और हर के अंतर से, by difference of numerator and denominator. और चौथा है भाग विधि से। तो ये चार विधि है और चार विधि में जो सबसे इम्पोर्टेंट विधि है वो है तिरछा गुणन विधि। हम लोग कॉम्पिटिटिव व्यू से पढ़ेंगे तो इसी से हम लोग यदि बनाते हैं तो सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे आसान पड़ेगा। हालांकि थोड़ा सीखने में लगेगा लेकिन सबसे इजी वही होगा और सभी तरह के प्रश्नों को वो सॉल्व कर सकते हैं हम लोग तिरछा गुणन नियम से। तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन रूल जो है सो हम लोग बढ़िया से सीखने का कोशिश करेंगे। ये सब थोड़ा सा लंबा होता है तो कॉम्पिटिटिव कंपटीशन की दृष्टि से हम लोग पहला पे ज़्यादा फोकस करेंगे, हालांकि ये सब भी एट ए ग्लांस हम लोग देख लेंगे। तो सबसे इम्पोर्टेंट तिरछा गुणन नियम, इससे बड़े बड़े क्वेश्चन को हम लोग आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। तो तिरछा गुणन नियम जो है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन रूल, आइए समझते हैं हम लोग। माना कि दो भिन्न है, ये दो ठो भिन्न है आपका, ये दो भिन्न है, दो बटे तीन और चार बटे पाँच में कौन सी भिन्न बड़ी है। तो हम लोग क्या करते हैं कि इसको डिवाइड करते हैं, इसको डिवाइड करते हैं, तो ये पता चल जाता है कि कौन बड़ी है। लेकिन हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से देखेंगे कि आप इसको सबसे पहले ऊपर से नीचे उतरना है, आपको दो से पाँच को मल्टीप्लाई करना है तो कितना हो गया दस, और फिर ऊपर चढ़ना है चार तिया बारह। आप दस लाए तो यहाँ लिख दीजिएगा और जब ऊपर चढ़िएगा तो यहाँ लिख दीजिएगा। तो आप देखिए कि दस या बारह में कौन सा बड़ा है। क्योंकि हमको बड़ी भिन्न छांटना है तो बड़ी भिन्न छांटना है, टारगेट है हमारा बड़ी भिन्न छांटना। तो बड़ी भिन्न जो है, तो बड़ी भिन्न कौन होगा, ये बड़ा या ये बड़ा, बारह बड़ा। तो बारह बड़ा, बारह के करस्पॉन्डिंग में क्या है, तो है चार बटे पाँच। तो चार बटे पाँच बड़ी भिन्न हो गया। अब हम लोग एक और सवाल देख लेते हैं इसी पे। इस प्रश्न में छोटी भिन्न छांटना है, ये प्रश्न है चार बटे पाँच और तीन बटे दो। आप इसको क्या करेंगे, चार बटे पाँच है और तीन बटे दो है। अब छोटी भिन्न छांटना है तो सबसे पहला रूल है कि आपको ऊपर से नीचे आना है। तो ऊपर से नीचे आए तो कितना हो गया आठ। अब फिर नीचे से ऊपर जाना है तो क्या हो गया पाँच। तो छोटी भिन्न के लिए छोटा हम लोग देखेंगे तो छोटा ये है तो छोटा ये है तो छोटा के करस्पॉन्डिंग में कौन है, चार बटे पाँच। अतः छोटी भिन्न जो होगी वो आप लिखेंगे छोटी भिन्न वो है चार बटे पाँच। बस हम लोग डिवाइड भी नहीं करेंगे, सिर्फ इसी तरह से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके सबसे पहले ऊपर से नीचे उतरना, यहाँ रिजल्ट लिख लेंगे, वो नीचे से ऊपर जाएंगे, यहाँ रिजल्ट लिख लेंगे। और ये देखेंगे हमको क्या कह रहा है कि छोटी भिन्न छांटना है, तो छोटा अंक को देखेंगे, छोटा अंक के संगत में कौन सा भिन्न है, तो चार बटे पाँच, तो चार बटे पाँच ही हमारा क्या हो गया, छोटी भिन्न हो गया। तो शायद आपको ये समझ में आ गया होगा। अब आइए हम लोग देखते हैं कि यदि तीन ठो भिन्न हो गया, तीन हो गया, चार भी हो सकता है, पाँच भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, पाँच तक भी हम लोग जाएंगे, छः तक भी देख लेंगे जा करके। इसमें से सवाल है कि सबसे बड़ा भिन्न छांटिए, ये तीनों में से बड़ा भिन्न कौन है। तो आप देख लीजिएगा कैलकुलेटर से, हम आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन रूल से बताते हैं। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन रूल से शायद आपको अच्छा लगेगा, इसको समझने में थोड़ा सा पहला टाइम लगेगा, लेकिन ये सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे अच्छा है। ये आप देखिए। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि हम इसको आप लिख दीजिए चार बटे पंद्रह, ये हो गया दो बटे पाँच और ये हो गया तीन बटे चार। आप प्रश्न को ध्यान में रखेंगे, हमको बड़ा भिन्न छांटना है। बड़ा भिन्न छांटना मतलब देखिए, अब यहाँ पर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो गया, पाँच चौके बीस और ये हो गया पंद्रह दूनी तीस। चूँकि हमको बड़ा भिन्न छांटना है तो बड़ा भिन्न छांटना है तो इसको हम लोग कट कर दिए, इसको हम लोग कट कर दिए, हमको ये नहीं चाहिए, हमको चाहिए कौन, बड़ा वाला, तो बड़ा वाला रखे रहे। इसको क्यों कट कर दिए, क्योंकि हमको बड़ा भिन्न चाहिए, छोटा को हम कट कर दिए। अब ये दोनों में तुलना करना रह गया, ये हमारा साइड हो गया, इसका अब कोई काम नहीं रह गया, इसको आप ढक दीजिए, कोई काम नहीं रह गया। अब इस पे आइए, चार दूनी कितना हो गया आठ, और ये पाँच तिया कितना हो गया पंद्रह। चूँकि आपको बड़ा भिन्न चाहिए तो बड़ा भिन्न कौन दे रहा है, ये दे रहा है, तो ये दे रहा है, तो इसको आप कट कर दीजिए, तो ये वाला बड़ा भिन्न दिया। तो आप देख लेंगे कि जो बड़ी भिन्न होगी आपकी, सबसे बड़ी भिन्न वो होगा तीन बटे चार, तीन बटे चार ही सबसे बड़ी भिन्न होगी। और आप यदि देखना चाहेंगे कि ये हमारा आंसर सही है या नहीं, तो आइए हम लोग कैलकुलेटर से थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं। चार बटे पंद्रह क्या होता है, डिवाइड करके देख लेते हैं, ये क्रॉस वेरिफिकेशन के लिए ओनली। टू बाय फाइव कितना आता है और थ्री बाय फोर कितना आता है, ये देखते हैं हम लोग कैलकुलेटर से। यदि हम लोग कैलकुलेटर का इस्तेमाल करें तो फोर बटे फिफ्टीन का वैल्यू आएगा जीरो पॉइंट टू सिक्स, इसका आ जाएगा जीरो पॉइंट फोर जीरो और इसका आ जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव। तो सबसे बड़ी भिन्न चूंकि छांटना है, सवाल है हमारा सबसे बड़ा भिन्न, सबसे बड़ा भिन्न छांटना है आपको, तो सबसे बड़ा भिन्न आप देख रहे हैं कौन आ गया, तीन बटे चार, जिसको हम लोग डिवाइड बिना किए, डिवाइड किए हुए इस तरह से लाए। तो आप इसको शायद समझने में थोड़ा कठिनाई हो रही होगी, तो हम एक बार और आपको समझाने का कोशिश करते हैं। एक बार और इसी प्रश्न को एक बार और हम लोग देख लेते हैं कि फिर से आप क्या करेंगे। आप सवाल को फिर से हम एक बार रिपीट कर रहे हैं। चार बटे पंद्रह है ये, ये दो बटे पाँच है, आपका ये तीन बटे चार है। आप क्या करेंगे, आपको सबसे बड़ी भिन्न छांटना है। सबसे बड़ी भिन्न सवाल है, सबसे बड़ा भिन्न ना, सबसे बड़ा भिन्न आपको बताना है। तो सबसे बड़ा भिन्न के लिए हम लोग क्या करेंगे, एक बार फिर एट एक फिर से उसी को हम लोग करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से करेंगे। तो चार पच्चे कितना हो गया बीस, और पंद्रह दूनी कितना हो गया तीस। हमारा वैल्यू किसको देखना है, हमको बड़ा चाहिए, तो बड़ा चाहिए तो छोटा को क्या कहिए कि इसको छोटा को काट दीजिए, हमको इससे मतलब नहीं है। इसके साथ ही इसका ख़त्म हो गया रोल, चार बटे पंद्रह का रोल ख़त्म हो गया। अब इन दोनों में चर्चा करना है, इन दोनों में चर्चा करना है तो ये बोलिए चार दूनी कितना हो गया आठ, और ये पाँच तिया कितना हो गया पंद्रह। हमको चाहिए कौन, बड़ा वाला, तो बड़ा वाला चाहिए तो इसको आप काट दिए, तो बचा कौन सबसे बड़ा इन दोनों में, ये दोनों भिन्न में, इस दोनों भिन्न में बड़ा कौन बचा पंद्रह, पंद्रह का संगत कौन है तीन बटे चार, अतः सबसे बड़े भिन्न हो गया, सबसे बड़ा भिन्न आपका हो गया तीन बटे चार, ये आंसर हो गया। इसको कोशिश करिए आप समझने का, एक दो बार प्रैक्टिस करिएगा तो आपका ये हो जाएगा और ये कंप्लीट हो जाएगा, आपको कभी कष्ट नहीं देगा ये बड़ा भिन्न और छोटा भिन्न छांटने में। आइए एक और सवाल देखते हैं कि न्यूनतम मान वाला भिन्न कौन सा है। न्यूनतम मान मतलब सबसे छोटा भिन्न, सबसे छोटा भिन्न कौन है। तो सबसे छोटा भिन्न जानने के लिए कुछ नहीं करना है, आपको पहले सवाल को लिख लेना है और थोड़ा दूरी बना के लिखेंगे ताकि हम लोग को कैलकुलेशन करने में आसान हो। ये हमको न्यूनतम मतलब छोटा चाहिए, हमको बड़ा काटेंगे, छोटा हमको चाहिए। तो इसका ये देखिए चार छतिया कितना हो गया अठारह, और पाँच चौके कितना हो गया बीस। तो हमारा कौन कटेगा, चूंकि न्यूनतम चाहिए, छोटा चाहिए, तो हम इसको काट दिए। अब ये दोनों में चलेंगे, ये दोनों में चलेंगे। अब ये दोनों में चलेंगे तो क्या होगा, ये दोनों में देखिए, अब यहाँ मल्टीप्लाई कर दीजिए, सात तिया कितना हो जाएगा इक्कीस, और छः चक कितना हो जाएगा चौबीस। हमारा कौन कटेगा, न्यूनतम हमको रखना है, छोटा रखना है, तो इसको काट देंगे, इसको काट दिए, मतलब ये भी इसका भी रोल हमारा क्या हो गया ख़त्म, इसका भी रोल ख़त्म हो गया है। अब आइए देखिए, अब इसमें और इसमें देखना है, इसमें इसमें देखना है, तो इसको देखिएगा, ये सब का रोल ख़त्म हो चुका है। अब एक ये देख, तीन तिया कितना, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ और चार दूनी आठ। अब बताइए कौन है छोटा? छोटा ये है तो हम इसको काट देंगे, इसी के साथ इसका रोल ख़त्म हो जाएगा। अब ये दो लोग बचे हैं, ये दो लोग का हम लोग का हिसाब करना है। अब बताइए पाँच दूनी कितना हो गया? पाँच दूनी हो गया दस और चार तिया कितना हो गया? बारह। बोलिए कौन, हमको कौन रखना है? इसका वैल्यू है दस और इसका वैल्यू है पंद्रह। हमको चाहिए कौन? न्यूनतम वाला। तो न्यूनतम वाला कौन है? न्यूनतम वाला आपका दो बटे तीन है। तो न्यूनतम मान वाला जो भिन्न हुआ, न्यूनतम मान वाला भिन्न आपका कौन हो गया? दो बटे तीन। चलिए कैलकुलेटर के दृष्टिकोण से भी हम लोग इसको एक बार देख लेते हैं ताकि आपका कंफ्यूजन क्लियर हो जाए। तो हम लोग क्रॉस चेक करने के लिए कि हमारा सब आंसर सही है कि नहीं, तो देखिए थ्री बाय फोर को हम लोग ये सब डिवाइड कर दिए। डिवाइड करने के बाद हमको ये देखिए इसमें से सबसे छोटा जो आपको दिखेगा वो दिखेगा, कौन दिखेगा? जीरो। सबसे छोटा आपको दिख रहा है जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स, और जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स के करस्पॉन्डिंग में कौन सा FRACTION है? दो बटे तीन। वही दो बटे तीन हमारा यहाँ है। तो क्या है कि इसको डिवाइड करना कितना कठिन है, आप डिवाइड करेंगे पाँच तो डिवाइड करना होगा। इससे अच्छा है कि हम लोग इसी को प्रैक्टिस कर लें, ये स्टैंडर्ड तरीका भी है और शायद आपको कुछ नया सीखने को भी मिलेगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे चैनल को और लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।